नेक्स्ट क्वेश्चन ग्रामर से है। तो ग्रामर का पहला क्वेश्चन है, इनमें से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? तो अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया पहचानने का एक तरीका है। पहले ये जानना है कि वाक्य में काम क्या हो रहा है, अर्थात क्रिया पद क्या है। तो इसमें देखते हैं कि सीता गाना गाती है, तो इसमें क्रिया पद है गाती है। तो इससे पहले क्या लगाकर प्रश्न करना है, क्या गाती है, तो जवाब आएगा गाना गाती है। अगर जवाब सब्जेक्ट ना आए, अगर जवाब सब्जेक्ट नहीं आता है तो वह सकर्मक क्रिया है। अगर वह जवाब सब्जेक्ट आए, अर्थात काम करने वाला कर्ता ही आए, तो वह अकर्मक क्रिया होगा। तो इसमें जवाब क्या है, क्या गाती है, गाना गाती है, तो यह सकर्मक क्रिया है क्योंकि इसका जवाब पहला नहीं आया है। अगला है, वह किताब पढ़ता है, इसमें क्रिया है पढ़ता है, तो प्रश्न करेंगे क्या पढ़ता है, तो जवाब आएगा किताब पढ़ता है। इसका भी जवाब पहला नहीं आया है। अगला है, मोहन सो रहा है, तो यहाँ पे काम हो रहा है, सो रहा है क्रियापद है, तो क्या लगा प्रश्न करेंगे, क्या सो रहा है, तो जवाब है मोहन, अर्थात यहाँ पे जवाब सब्जेक्ट आया, अर्थात मोहन आया, तो यह क्या चीज़ हो जाएगा, अकर्मक क्रिया हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। जब जवाब सब्जेक्ट आए तब अकर्मक क्रिया होगा, और जवाब सब्जेक्ट ना आए तो वह सकर्मक क्रिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा वाक्य सकर्मक क्रिया का उदाहरण है, अर्थात जवाब सब्जेक्ट नहीं आना चाहिए। तो बच्चा रोता है, क्या रोता है, बच्चा, इसका जवाब सब्जेक्ट आया। लड़का हंसता है, क्या हंसता है, लड़का, इसका जवाब सब्जेक्ट आया। पक्षी उड़ रहे हैं, क्या उड़ रहे हैं, पक्षी, इसका जवाब सब्जेक्ट आया। रीता खाना खाती है, क्या खाती है, खाना, तो इसका जवाब सब्जेक्ट नहीं आया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रीता खाना खाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलज का अनेकार्थी नहीं है, यानी निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा शब्द है जिसका अर्थ जलज से नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बादल। चूँकि कमल, मोती और मछली ये तीनों जल में रहते हैं, जबकि बादल जल में नहीं रहता, क्योंकि बादल खुद एक जल है।